नमस्ते दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने बाले हैं कि फेस्बुक में कैसे ग्रूप को क्रियेट किया जाए आपको अगर फेस्बुक ग्रूप क्रियेट करना होगा तो आप फेस्बुक क्रियेट करेंगे फेस्बुक में जाकर अगर आपको फेस्बुक ग्र प्राइबंग का पर आपको इसपर क्लिक करेंगे आपका यहां पर आप नीचे करेंगे नीचे आने के बाद यहां पर देखिए थोड़ा साथ निचाएंगे तो इसी एरिया के भीतर में आपको groups जाएग आप इस पर क्लिक कीजिए अब इस पर क्लिक करने के बाद आप इसके अंदर आ जाएंगे यह पिर आपको लाइक किया हो सस्क्राइब किया हो तो वो भी आपको यहाँ दिखाई देने वाला है देखिए मैंने जितने भी यहाँ पर ग्रूप को लाइक किया है वो सभी ग्रूप यहाँ पर हमको दिखाई दे रहा है मैंने बहुत सारा ग्रूप लाइक किया है तो यहाँ पर बहुत सा आने के बाद आप उपर देखिए इस ग्रूप के राइट साइड में जो प्लस का निसान उपर में है यहां से देखिए ग्रूप के राइट साइड में प्लस का निसान जो उपर में है आपको उस पर क्लिक करना है जैसे यह आप उस पर क्लिक करेंगे आपके नीचे की और दे क्लिक करना होगा जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका ये दूसरी पेज खुल के आ जाएगा इसमें आप देख पा रहे होंगे कि यहां पर लिखा हुआ है नेम यूर ग्रूप आप अपना ग्रूप का यहां पर नाम डाल सकते हैं आपने अगर कोई नाम सोच के रखा हो तो आप अपना ग्रूप का नाम यहां पर रख सकते हैं जैसे कि मैंने अपना ग्रूप का नाम डाक्टर एग्रो रखा है तो मैं यहां पर डाक्टर एग्रो ही टाइप करने वाला हूँ खिलाल मुझे तो agriculture के लिए चाहिए कोई किसी जैसे बस्तुव की जानकारी के लिए मैं एक group create करने जा रहा हूँ इसलिए मैं यहाँ पर Dr. Agro नाम से एक group बनाऊंगा इसके बाद नीचे देखिए यहाँ पर आया है privacy, choose privacy, privacy का option है अब इसमें क्या है? आपको यहाँ से choose करना होगा जैसे आप यहाँ पर इसका drop down box में choose करते हैं, click करते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई देने वाला है public या private अब आप अपना जो group है, उसको किस में रखना चाहते हैं? पब्लिक ली रखना चाहते हैं या private रखना चाहते हैं? अब आपको इसमें यह भी समझना होगा कि public का क्या आर्थ होता है और private का क्या आर्थ होता है? सिर्फ वही लोग आपको इस group को देख पाएंगे जिस आदमी को जिस लोगों ने आपका group को लायक किया होगा वही लोग इसमें post भी कर पाएंगे और वही लोग इसको देख पाएंगे तो फिलाल हमको इसको private नहीं रखना है, publicly रखना है, लोगों तक पहुचाना है इसलिए हम इसको public करने वाले हैं और यहाँ पर हमने इसको public selector लिया इसके बाद हम यहाँ पर done कर रहे हैं done करने के बाद नीचे की और आप देखिए यहाँ पर है create group और इसके बाद create group में हम click करते हैं इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और इसके बाद यहाँ पर एक और page खुलके आ गया इस page में आपका जो अपना friend circle का जो भी आपका दोस्त होगा उसको invite करने के लिए यहाँ पर कहा गया है कि आप अपना group में उस दोस्त को यहाँ पर invite कर सकते हैं और invite की जिए इसलिए यह option दिया गया है और ज्यादा से ज्यादा member बनाने के लिए कहा गया है तो हम क्या करते हैं फिलाल, ज्यादा member नहीं बनाएंगे, एक दो member यहां से अभी फिलाल आपको दिखाने के लिए invite कर लेते हैं, तो चलिए यहां पर पहले हमने एक किया, दुसरा किया, अब यह invite करने के बाद हम क्या करेंगे, उपर right corner में देख पा रहे होंगे, next का बटन ह उस next बटन को क्लिक करेंगे, next बटन को जैसे हम क्लिक करते हैं, यहां पर आ गया add a cover photo, अब आपका जो group बनेगा, उसके उपर में आप cover photo डालिए, जिस चीज का आपने group बनाया हो, उस group का अगर आप यहां पर photo डालना चाहते हो, तो आप photo डाल सकते हैं, अगर आपका photo नह तरह से है, जिस तरह से आप अपना profile picture की उपर में cover photo लगाते हैं, मगर हमने फिलाल यहां पर कोई भी cover photo नहीं बना के रखा है, इसलिए हम यहां पर cover photo अभी नहीं डालेंगे, फिलाल तो यहां पर आपको suggest भी कर रहा है, यहां पर 4-5 photo भी नीचे में दिया गया है, आप द अपर आपको डिस्क्राइब करना है, आप इस ग्रूप में क्या करने वाले हैं, वो चीज आप यहां पर लिखेंगे, तो हम यहां पर फिलाल लिख रहे हैं, group about agriculture, क्योंकि हमारा यह agriculture से समधित group है, इसलिए हम यहां पर group about agriculture लिख रहे हैं, और यह लिखने के बाद, यहां पर यह टाइप करने के बाद, यहां से हम नीचे आकर फिर से next कर रहे हैं, next करने के बाद, यहां पर आप देखिए, यहां पर choose goals बोल रहा है, इसका क्या आर्थ है कि आप आपका जो group है, वो group का goal क्या है, उसमें क्या-क्या लोग कर पाएं, जैसे कि यहां पर उपर में दिया गया है, आप उसमें जितने भी member होंगे, people होंगे, वो meeting कर पाएंगे, कर पाएंगे, या कुछ, ऐसा ही कुछ भी कर पाएंगे, तो मुझको लगा कि सब कुछ देना जरूरी है, क्योंकि आप अगर group बना रहे हैं, तो आपको सब कुछ की ज़रुत पड़ सकती है, इसलिए आप यहां से checkbox करते हुए, सारे चीज को one by one select कर लेजिए, जैसे आप अब नीचे तक select कर लेंगे, उसके बाद यहां से फिर नीचे next क्लिक कीजिए, next करने के बाद आपका यह फिस खुल जाएगा, यहां पर है create a post, अब आपका group create हो चुका है, और जो group आपका बन चुका है, उसमें आप एक कोई भी post create कीजिए, ताकि आपको पता चल सके कि आ आपका group create हो चुका है, और आपने उसमें एक post भी डाल चुके हैं, तो हम फिल हाल यहां पर एक post create करने जा रहे हैं, पोस्ट में कुछ टाइब करने के बाद background हमने यहां पर इसे नीचे में से एक लाल कलर का लगा दिया है, उसके बाद नीचे आते हैं, और यहां पर done कर द हम यहां पर देखते हैं, तो देखिए हमारा जो post अभी हमने create किया है, वो post यहां पर group में आकर त्यार हो चुका है, और यहां पर आचुका है, और नीचे आकर आप यहां पर देख सकते हैं, invite भी कर सकते हैं दोस्तों को, यहां से भी, और आपको invite का बटन उपर भी मिल जा करएगा फिलाल में हम यह manage कर रहे है, manage के अंदर आप देख लिए यह पर खुल के आता है और invite के अंदर जाएंगे, तो फिर आपको यह पर खुल के आएगा जहां से आप फिर से दोस्तों को invite कर सकते हैं, फिलाल हम यहां से भी, और यहां से आ थाइप करके कोई भी सिल्केट फ्रेंड को सर्च करके भी आँ से आप इन्वाइट कर पाएंगे तो उमीद है दोस्तो आज का फेस्बुक में ग्रूप कैसे क्रियेट करते हैं ये वीडियो आप लोगों को जरू पसंद आया होगा और आपने अच्छी तरह से समझा होगा अगर आप लोगों को हमारा वीडियो ये पसंद आया हो तो किरिपया हमारे वीडियो को लाइक कर दें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सेर करना ना भूलें